यह वीडियो का टाइटल है कि हिंदु धर्म के अंदर जो राम जी है वह मास खाते थे लेकिन हिंदु भाई क्यों नहीं खाते हैं तो इसी वीडियो का टाइटल है गाइस मैं अपनी तरफ से नहीं कहे रहा तो प्लीज मुझे गलत कमेंट ना करिएगा और यह वीडियो अज़ते बिना टाइम गवाते हुए यह जब यह लोग मर जाते हैं तो उन्हें की खाल को आशन बनाई जाती थी कोई बना सकता है तो बना ले अब रामजी बनाए कि नहीं यह तुम्हें नहीं बता सकता परन्तु बनाई जाती जब मर जाए वह अपनी मृत्त्यू से तो की खाल काम पर आती है तो और आज की जमाने में जैसे कोई मुर्गाव गड़ा खाता है या खाने की फैर की ब ड़ग अलग है ना मेरे बाइब नथी ऑल pavitra होती है जह खाना की जो खाल है अगवान जब कोई अपनी मौत से सेर मर जाए तो सेर अपनी मौत से मर गया उसकी खाल किसी ने निकाल ली और लेकिन महराजी जी तो बोल रही थी कि उसी रन को पड़के लिया ओ अगर वो जीवीत हाथ नहीं आया तो आपके वह मिर्क्षान उसके आपके बैठने के काम आएगी हाँ ह बैठने की बाद हम कहतों रहे हैं खाने की बाद थोड़ी कही जी माता सीता ना किसका मांस खाएंगे अच्छा वरी म्रग चर्म सौने का म्रग है और सौने का म्रग है तो ले आओ घर में रखेंगे याद दास्त रहेगी कि भाई कभी अपन जंगल गए थे तो देख दो चीरा भाड़ी इसलिए करते हैं क्योंकि वह डॉक्तरों की सिक्षा का एक माध्यम है उसी प्रकार राजाओं को जो गलत शिकारी जानवर हो जाते थे जो और जानवरों को खाते थे परिशान करते थे उन दुष्ट जानवरों को मारने की परमीशन राजाओं को हुआ क करते थे इसलिए रहे किया तो यह जो recher stubborn Manager में जो म dennosता है जिसमें पानी परके पिलाते हैं वह भी तो खाल होती मैं सकती है जी मैं खाता हो जोड़ हो कर रहा है तो वो इसलिए कर रहा है क्यूंकि वह ज्यानवस कर रहा है दोस्तों ये बात हर कोई जानता है कि दुनिया भर में भारत सबसे ज्यादा बीफ एक्सपूर्ट करने वाला मुल्क है लेकिन ऐसी क्या वज़ा है कि जब इड़े कुर्बा आती है वहाँ पर मुसल्मानों के खिलाफ नफरत अंगेज मोहिम शुरू हो जाती है दोस्तों ये बात हम नहीं कह रहे खुद भारती वजीर आजम नरेंदर अमोदी भी एक बात कह चुके हैं कि भारत पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बीफ फरुख करने वाला मुल्क बन चुका है आईए आपको इनका ये बयान सुनवाते हैं और पूरे विश्व में मास मतन का एक्सपोर्ट का बिजिनेस करेंगे और इस वर्फ भारत सरकार ने गोशित किया है स्वयम भारत सरकार ने गोशित किया है कि पूरे विश्व में बीफ एक्सपोर्ट में हिंदुस्तान नमबर बन है दोस्तों भारत के एक सियासदान ने मोधी सरकार का घिनावना चहरा बेनकाब करते हुए बताया कि मुसल्मान सबसे ज्यादा गाय का खयाल लगते हैं, उसको नहलाते हैं, उसको खाना देते हैं, दूद निकालते हैं, मक्षन से घी निकालते हैं और बेचते हैं आईए उनका बयान भी आपको सुनवाते हैं और मैंने खोजना शुरू किया तो पता चला, भारत में सबसे ज्यादा गाय का कतल भारत की सरकार कर रही है मुसल्मान नहीं कर रहे हैं और इस देश में ऐसे कई मुसलिम समाज हैं, जिनको मैं जानता हूँ, जो गाय को वैसे ही पालते हैं, जैसे आप पालते हैं आप कभी आईए गुजराट में कच्छ नाम का एक जिला है कच्छ जिले में एक नहीं सेक्रों मुसल्मान नहीं हजारों दोस्तों यह सब आपने जान लिया के भारत में सबसे जादा घाय का खयाल मुसल्मान ही रखते हैं और इंड्या दुनिया भर में गाय का गोष्ट परोफ़ेजाने लुजरा नंबर वन मुल्क है दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि फिर ऐसी क्या वजा है कि मुस्लमानों को कातल और जालिम कहा जाता है कई इंतहा पसंदू मुस्लमानों को संग दिल कहते हैं और मासूम जानवरों का कातल करार देते हैं इन लोगों में अक्सर हिंदू इंतहा पसंद और हिंदू पादरी पेश पेश होते हैं अगर आप मास खाते हो अगर आप गंदी चीज खाते हो आपके विचार कभी सुद नहीं हो सकते कब भी नहीं हो सकते दोस्तो आपने हिंदू इंतहा पसंदों के नफरत अंगेज बयानात सुने जिनका हकीकत से कोई तालुक नहीं है मगर पिर सुन्नत इबराहीमी के खिलाब प्रॉपगंडा खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा दोस्तो डॉक्टर जाकर नाइक साहब ने इस मौमले पर अपने ख्यालात का इसार करते हुए ऐसे नकात उठाए हैं जिने हिंदू ने भी तस्लीम किया आईए आपको सुनवाते हैं कई गयर मुसलिम खुसुसान हमारे जो हिंदू दोस्ते वो कहते कि एस्लाम ज़के जोश खाने कि इजाज़ते हाई, इसलिए बै.'" एक जानवर के जान लेना कितना बैदर्द है गोश खाने कि इजाज़ते है इसलिए बैदर्द है पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक मुसल्मान शुद शाकाहरी होके प्यूब वेजिटेरियन होके भी अच्छा मुसल्मान हो सकता है गोश खाना हमाई लिए फर्द नहीं कुरान में ये अधीस में कहीं लिखा नहीं कि गोश खाना फर्द है एक मुसल्मान, अच्छा मुसल्मान, शुद शाकाहरी होके, प्यॉर वेजिटेरिन होके भी हो सकता है, लेकिन, अल्द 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 फर्माते हैं, सुरह माइदा में, सुरह नम्बर पांच, आयत नम्र एक में, के हमने आपको खाने के लिए सारे जानवर जिसके चार पैरे उसकी इजादत दी है, सिर्फ जिसकी मुमानियत है, ये कहा गया है, सुरह नहल में, सुरह नम्र 16, आयत नम्र पांच में भी, के काटिल, भेड बखरी बनाया गया है, ताके आपके काम है, और आप उनका गोश्च खा सके, ये सुरह मुमिनों में जिकर है, सुरह नम्र 23, आ जो इस खाना सही है, क्या गलत है, आज की साइंस ये कहती है, कि मीट के अंदर मतन में, गोश में, हाई लेवल अफ प्रोटीन, इट नूटिशिस, वाइटेमिन के है, आयन है, एन है, एन हाई लेवल अफ प्रोटीन है, हमाई जिसम को 20 से ज्यादा अमिनो असेड की है, कोई भी वेजटेरियन फूड, कोई भी शाकाहारी खाने में, ये आँट अमिनो असेड एक साथ हई नहीं, लेकिन गोश में, मच्छी में, ये आँट अमिनो असेड एक साथ है, वो अलग बात है कि अगर हम डिफरेंट डिफरेंट वेजटेबिस खाएंगे, फूट्स खाते हैं, हर्भिवर्स अनिमल, मिसाल के तोर पे गाय, बकरी, आप देखेंगे, उनके दाथ फ्लाट दाथे, चप्ते दाथ हैं उनके, वो सिर्फ घास खा सकते, गोश खाई ने सकते, उनके दाथे चप्ते, हर्भिवर्स इट अफ तीत, आप वो जानवर को देखेंगे, जो गोश खाते हैं, मिसाल के तोर पे शेर, शेरे पबर, चीता, उनके नोकीले दाथे, कनाइन तीत, वो सिर्फ गोश खाते हैं, घास खाई ने सकते, अगर आप जाके आएने में अपने दाथ देखेंगे, हमारे पास चप्ते दाथ भी और नोकीले दाथ भी है, अगर अल होता है, कि हम गोश भी खा सकते हैं, और जो डाइजेसिस सिस्टम में, भेड बखरी का, वो सिर्फ घास खा सकता है, घास खासम कर सकता है, घास खासम कर सकता है, गोश खासम कर ने सकता है, जो चीते का है, शेर का है, शेरे बबबर का है, वो सिर्फ गोश को खासम कर सकता है गांस पूस को कर नहीं सकता है हमारा डाइसी सिस्टम जो भगवान ने बनाया है जो खुदा ने बनाया है जो अल्ला समात बनाया है वो गांस पूस भी हसम कर सकता है गोश भी हसम कर सकता है अगर अल्ला ताला चाहता कि हम सिर्फ गांस पूस का है तो ऐसाड आए सिस्टम क्यों दे जो गोश को भी हर्म कर सकता है और बहुत से लोग को गलत फहिमी है हुमारे हिंदू दोश लोग को कि उनके मज़बी किताबे गोश खाने से रोखती है ये गलत फहिमी है अगर आप उनके मदभी किताब पढ़ेंगे उनके मदभी किताबों में गोश खानिये के मुमानियत नहीं है अगर आप पढ़ेंगे मनुस्मिती चैप नमबर फाइव वस नमबर थप्ती अध्याय पाँच श्रोका तीस उसमें लिखा है कि बगवान ने कुछ जानवर को खाने के लिए बनाया है कुछ जानवर को खिलाने के लिए God has created some animals to eat and some to be eaten अगर आप वो जानवर वीडियो था कि अडू ही अंध्यात कर दो